हेलो स्टूडेंट्स, मैं शशांक आपका स्वागत करता हूं Judiciary IQ पर। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज का ये जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं। क्या है वो बताने वाली चीज? सर, बहुत से बच्चे पूछते हैं कि आप तैयारी कब से शुरू करवाना चाहते हैं या कब से आपको सही तरीके से तैयारी शुरू करनी चाहिए या what is the right time और कैसे करनी चाहिए तैयारी और कितने स्टेट्स की तैयारी करनी चाहिए। अगर आप सब लोग अगर आप सब लोगों का एम है जुडिशरी में जज बनना, तो फिर आप लोगों को ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। सबसे खास बात यह है कि क्या आप लोगों के अंदर वो जज्बा है, क्या आप लोगों के अंदर वो मादा है कि आप लोग इस सिलेक्शन लिस्ट में आ सकते हैं, जैसे इन लोगों के नाम लिखे हुए हैं, जैसे इनका नाम लिखा हुआ है, क्या आप में वो जज्बा है कि आप अपनी फोटो और अपना नाम जो है वो लिखवा सकते हैं, मोस्ट वांटेड में नहीं, most selected highest rank holder में लिखवा सकते हैं। अगर आप में ये जज्बा है तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जुडिशरी की जो प्रिपरेशन है वो कब से स्टार्ट करनी चाहिए। तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे होते हैं जो एनएलयूज में पढ़ रहे होते हैं, जो यहाँ पे आप अलग-अलग लॉ कॉलेजेस में पढ़ रहे होते हैं, जो फाइव ईयर लॉ कर रहे होते हैं, जो थ्री ईयर लॉ कर रहे होते हैं। तो इन सब में अगर आपसे बात की जाए तो आपको मैं बता दूं कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जब भी लॉ शुरू कर रहे हैं तब से आप ये प्रिपरेशन कर सकते हैं। और सही टाइम जो होता है वो आपके फाइव ईयर एलएलबी का सेकेंड ईयर जो है वो होता है, और थ्री ईयर एलएलबी का भी सेकेंड ईयर जो होता है वो होता है, क्योंकि पहले साल तो बच्चे नादान होते हैं, मुस्कान होते हैं, परेशान होते हैं, थोड़ा सा समझते हैं, और उसके बाद second year is the right time कि आप अपनी प्रिपरेशन शुरू कर सकें। और प्रिपरेशन करते वक्त आपको बहुत सारी चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं, क्योंकि आजकल क्या है कि जुडिशरी के एग्जामिनेशन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। को कौन-कौन सी वो प्रॉब्लम्स हैं जो आपको जुडिशरी के एग्जामिनेशन में फेस करनी पड़ती हैं? तो सबसे पहला जो प्रॉब्लम की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपका सबसे पहला प्रॉब्लम होता है कि यहाँ पे वास्ट सिलेबस होता है। सिलेबस इतना वास्ट होता है कि उसको पढ़ते पढ़ते हमारा भरता निकल जाता है। दूसरा, इसका जो सक्सेस रेट है, अगर मैं आपसे बात करता हूं, सक्सेस रेट इतना कम है कि आप सभी लोग जानते हैं कि वैकेंसीज ही केवल सौ निकलती हैं, दो सौ निकलती हैं, हजारों की तादाद में लोग जो है अपने एग्जामिनेशन को भरते हैं। तो भाई सक्सेस रेट जो है वो बहुत एक डरावनी चीज है। इसके साथ साथ थर्ड पॉइंट जो आता है वो है पेरेंट्स। पेरेंट्स की जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं, पेरेंट्स की जो आशाएं होती हैं और पेरेंट्स की जो उम्मीदें होती हैं, उस पर हम खरे उतर पाएंगे कि नहीं उतर पाएंगे, क्या हमें कितना टाइम लगेगा। और सबसे ज़्यादा परेशानी जो वाली बात होती है वो होती है इन जुडिशरी एग्जामिनेशन की इनकंसिस्टेंसी। Judiciary examinations की इनकंसिस्टेंसी। अब ये जो जुडिशरी एग्जामिनेशन की इनकंसिस्टेंसी है, इस पर आप कुछ कर नहीं सकते, पर आप क्या कर सकते हैं, अपनी preparation अच्छी कर सकते हैं। सबसे बड़ी दिक्कत जो होती है, भाई वास्ट सिलेबस भी हो जाएगा, सक्सेस रेट की भी टेंशन नहीं है हमें, पेरेंट्स हमारे साथ हैं, हमारे साथ हैं और हमारे लिए फीस भी जमा कर रहे हैं और हमारे लिए रुक भी रहे हैं, पर ये जुडिशरी के एग्जामिनेशन की इनकंसिस्टेंसी का क्या करें, क्या करें कि जब हमने सोचा हुआ है कि हम यूपी का एग्जाम देने वाले हैं और दो साल से यूपी का एग्जामिनेशन ही नहीं आया, या हम राजस्थान के एग्जामिनेशन की सोच रहे हैं और राजस्थान चार साल से आया ही नहीं, या एमपी की बात कर रहे हैं तो वहां पर कुछ और हो गया, या झारखंड की बात कर रहे हैं कुछ और हो गया, समझ नहीं आता। हमें किसी भी तरीके से जज बनना है, हमें अपने देश को सर्व करना है, चाहे हम झारखंड में करें, यूपी में करें, बिहार में करें, राजस्थान में करें, फर्क नहीं पड़ता है। और इसीलिए आप लोगों को यहां पे मैं आपको बता दूं कि आप लोगों को क्या थ्री और मोर स्टेट्स जो है उसको टारगेट करते रहना चाहिए। आपको थ्री और मोर स्टेट्स का जो टारगेट है, जो कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी है, उस पर आपको फोकस करना चाहिए। और वो तैयारी जो है, वो फोकस जो है, वो हम आपको लेकर आए हैं, आपके लिए स्टडी आईक्यू लेकर आया है इस कॉम्बो बैच में, इस जुडिशरी कॉम्बो बैच जिसकी जो क्लासेस हैं वो आज से स्टार्ट हो रही हैं, अभी से स्टार्ट हो रही हैं, जो 22 नवंबर से स्टार्ट हो रही हैं। तो सीधी सी बात है, जुडिशरी कॉम्बो बैच जो है आपको एक वर्ज देता है, एक डाइवर्सिफिके-, डाइवर्सिफाइड आपको सिलेबस का पूरा मैटर प्रोवाइड करता है। वो सारे 16 स्टेट्स के जो आप टारगेट कर रहे हैं या आप टाइम की कमी से या किसी वजह से आप टारगेट कर सकते हैं फ्यूचर में, तो वन स्टॉप सोल्यूशन है ये आपका। और इसके है एक तरीके से लाइव फाउंडेशन बैच। ये क्या है? ये है आपका लाइव फाउंडेशन बैच जो आपके लिए सबसे बेहतरीन होगा। अगर आप एक से ज्यादा स्टेट्स की तैयारी कर रहे हैं तो करनी ही पड़ेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। वैसे तो करनी तो एक ही स्टेट की चाहिए, पर आजकल इतनी जुडिशरी इनकंसिस्टेंसी हो रही है कि क्या करें, करनी ही पड़ेगी। और इसमें हम आपको दे रहे हैं वो लगन, वो मोटिवेशन, क्योंकि अल्टीमेटली मोटिवेशन जो है वो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं आता है कि यार हमारे जो पैसे जा रहे हैं वो किसी तरीके से हमारे वापस आ जाए, हमें फ्रूटफुल चीजें मिले। तो आपको यहाँ पे हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, वीकली आंसर राइटिंग मिलेगी, प्री के एमसीक्यूज मिलेंगे और व्हाट नॉट, बट डायरेक्ट पैसे भी मिलने वाले हैं, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। फ्री रिफंड आपकी हो जाएगी अगर आप क्लियर करते हैं प्री, 50% फीस आपकी यूं ही क्लियर हो गई। मतलब आप मान के चलिए अगर आप ये तीस हजार रुपए का कोर्स ले, ले रहे हैं मेरे कोड लगाकर, एस लाइव कोड लगाकर, और आपने प्री निकाल लिया है तो आपको 50% फीस जो है वो वापस हो जाएगी। और आपने जुडिशरी का एग्जामिनेशन क्लियर कर लिया है तो 100% फीस वापस कराने की जिम्मेदारी होगी मेरी, ठीक है। मतलब हम इस बैच में आपको बाकायदा बोल रहे हैं, डंके की चोट पे बोल रहे हैं कि क्लियर करिए जुडिशरी अपना, सिलेक्ट होइए, पढ़िए, मेहनत करिए और पैसे भी वापस ले जाइए।
इससे ज्यादा, इससे बेहतर, इससे अच्छा कहां मिलेगा? तो जरूर से जरूर ज्वाइन करिए इस लाइव फाउंडेशन बैच को with the mentorship of HJS topper that is Achaman Shekhar. और इसमें अगर आप एस लाइव कोड लगाते हैं तो आपको मेरी मेंटरशिप तो 100% मिलने वाली है। कोर्स आज से स्टार्ट हो चुका है, do join us, do join us. और क्योंकि ये बैच जो है वो आज से स्टार्ट हो गया है, थोड़े समय बाद ये बैच बंद हो जाएगा, तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए और बनाइए अपने सपने को साकार। और क्योंकि इसमें हम आपको क्या-क्या देने वाले हैं, इसमें हम आपको देने वाले हैं वो सारी चीजें। ये एक तरीके से आपको अल्टीमेट एसआईपी मिलने वाला है, सारे के सारे वीडियो डी लेक्चर्स मिलने वाले हैं, हैंड रिटन नोट्स आपको मिलने वाले हैं, आपके 1500 घंटे की क्लासेस हैं, फी रिफंड की यहाँ पे पॉलिसी है, अगर आप प्री और मेंस क्लियर करते हैं तो मेंस नहीं फाइनल सिलेक्शन देते हैं, लाइव क्लासेस मिलने वाली हैं, वन टू वन मेंटरशिप मिलने वाला है, डेली एमसीक्यू प्रैक्टिस मिलेगा, लेक्चर नोट्स मिलेंगे और इसके साथ साथ हैंड रिटन नोट्स भी मिलने वाले हैं, हिंदी और इंग्लिश, इंग्लिश मीडियम वाले, हिंदी मीडियम वाले, ये ना सोचे कि यहाँ पे आधे इंग्लिश आधे हिंदी मिलने वाले, ना, अलग से हिंदी अलग से इंग्लिश पूरा मिलने वाला है। इसके साथ साथ वीकली आंसर राइटिंग आपको मिलने वाली है, करंट अफेयर्स मिलने वाला है और मेंटरशिप तो मिलेगी मिलेगी। तो भाई इससे ज्यादा, इससे बेहतर, इससे अच्छा और कहीं नहीं, ठीक है। और इसमें सबसे खास बात है, अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो जुडिशरी बाय शशांक सर के इस टेलीग्राम चैनल पे जरूर से जरूर जुड़िए। जुडिशरी बाय शशांक सर का ये जो टेलीग्राम चैनल है, इसमें अगर आपको कोर्स बाई करना है तो आपको सारी जानकारी मिलेगी मिलेगी, पर अगर आपको फोन करना है तो आप इस नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि क्लासेस शुरू हो चुकी हैं। आज पहली क्लास थी, ओरिएंटेशन क्लास थी, कैसे पढ़ाया जाएगा, कितना पढ़ाया जाएगा, कैसे जुडिशरी क्रैक होता है, उसकी क्लास आज है। उसको भी अगर आपको दोबारा से देखना है तो जल्दी से आज ही इनरोल कीजिए, अभी ही इनरोल कीजिए। मिलते हैं अपने अपने रिस्पेक्टिव बैचेस में। जय हिंद एंड गुड ईव, गुड नाइट।